हालो स्टुदेंट्स, तोडे वी विल डिस्कुस्ट टॉपिक माउंटेंज, माउंटेंज जाने की पर्बत, अ माउंटेंज इस एनी नेच्रल अलिवेशन अफ अफ अर्थ सर्फेस, दा माउंटेंज में हैवा स्माल समेट एंड ब्रॉड बेस, पर्बत जिड़े ने ओ कुदरत द्वारा जिड़े सानों परदान किते जान देने, कुदरत जिड़े या इनना दा जनम जिड़ाया कुदरती तवारते ओ हुंदाया, और तरती तो काफी जिड़े या ए उच्छे हुंदेने, mountains चेड़े ने इनना दा base चेड़ा काफी broad भी हुन दाया चोड़ा भी हो सकदाया और छोटा भी हो सकदाया और उपर जड़ी जाके इनना दे जड़ी shape या ओवी अलग लग तरादी हुन दिया it is considerably higher than the surrounding area ए अपने आसपास दे area तो काफी चड़े ने उच्चे हों देने some mountains are even higher than the clouds कई mountains चड़े आ ओ बदला तो मी उच्चे हन as you go higher the climate becomes colder जिवें जिवें तुसी उपर mountains जे उपर जाओगे चड़ा climate आ ओ ठंडा हुनदा जाओगा in some mountains there are permanently frozen rivers of ice कई जहे परबत साथ दे मेल देने जिड़े की permanently frozen ने पूरे world दे वेचे स्टान दे mountains हैगे ने जिड़े की पूरे इत्रा जम्मे होई ने rivers of ice बरफ दिया जिड़े नदिया नदिया या उनना दे वेच जम्मिया याने they are called glaciers उनना नो glaciers क्या जानता है there are some mountains you cannot see as they are under the sea कोज mountains जिड़े है हो जिने जिड़े की असी वेख नी सक्दे जिनना नो क्यों नी वेख सक्दे क्योंकि ओ समुंदर दे वेच जिड़े स्टेतुन देने because of harsh climate less people live in the mountain area since the slops are steep less land is available for farming क्योंकि mountains जिड़ा climate हो काफी harsh हुंदा या इथे जिड़ा रहना सोखा नहीं हुंदा इसकर के परवत्ती खेत्रा ने वेच बहुत काट population है बहुत काट लोग जिड़े हो रहन दे ने plains area दे मुकाबले इथे जिड़ाया बहुत लैंड जिड़िया काट जिड़िया ओ फार्मिंग वास्ते उपलब्द हुंदिया तेट लाना दे वेच जिड़िया खेती किती जन दिया सो लेस्ट फार्मिंग होंदे कार के हर आश डिड़ाक्त लाइमेट होंदे कार पापुलेशन जिड़िया काफी काट हुंदिया सो आई होब तानू mountains बारे जिड़िया जान करी ओ मिली होएगी और तानू समझ आई होएगी थैंक यू फर वाचिंग वीडियो